मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज नाम अगर आप लोगों के लिए नया है तो ये वो ल्यूक्रेटिव करियर है जहां फौज ट्वेल्थ पास बच्चियों को उठाएगा, उन बच्चियां जिनकी एज 17 से 25 साल है, और इंडियन आर्मी आपको बीएससी नर्सिंग कराएगा। इंडियन आर्मी आपकी कॉस्ट ऑफ एजुकेशन बेयर करेगा। इंडियन आर्मी आपकी लिविंग, आपकी अकोमोडेशन, आपका राशन, आपका डेली चार साल का खर्चा, आपकी स्टाइपेंड और यहां तक कि आपको बेसिक मिलिट्री एटिकेट्स भी सिखाएगा। एस्पिरेंट्स, मैं बात कर रहा हूं उन 220 फीमेल एस्पिरेंट्स की जो 2025 में मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज ज्वाइन करना चाहते हैं। अपने आप में बहुत ही सुनहरा मौका, बहुत ही ल्यूक्रेटिव करियर ये मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज ऑफर करता है। सबसे बड़ी बात, आज के टाइम पे मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज को फौज वो ही औहदा देता है जो किसी और आर्मी के अफसर को देता है, यानी कि रैंकिंग स्ट्रक्चर में भी कोई चेंज नहीं है, कोई डिस्पेरेंसीज नहीं है। जो रैंकिंग स्ट्रक्चर ऑफिसर्स का है वही रैंकिंग स्ट्रक्चर्स मिलिट्री नर्सेस का है, इसीलिए उन्हें नर्सिंग ऑफिसर बोलते हैं। सेना में मिलिट्री नर्स या नर्सिंग ऑफिसर बनने के लिए आपको तीन स्टेजेस से गुजरना पड़ता है। पहले नीट का इम्तिहान देना होगा। नीट के इम्तिहान में लगभग 470 से 500 स्कोर लाना होगा 720 में से। फिर आपका फॉर्म शॉर्टलिस्ट होगा। एक बार फॉर्म शॉर्टलिस्ट होगा, फिर स्टेज टू चालू होगी जिसमें टॉगी है, test of general intelligence and general English, जिसको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट भी बोलते हैं। इसके बाद साइकोलॉजिकल असेसमेंट होगा, पर्सनल इंटरव्यू होगा, फिर मेडिकल होगा। उसके बाद मेरिट बनेगी इन सारे फैक्टर्स को देख के, और पूरे भारत से 220 कैंडिडेट्स अलग-अलग कॉलेजेस में जाएंगे। ये colleges command hospital Lucknow, command hospital Bangalore, command hospital Kolkata, INHS Ashwini, मशहूर armed forces medical college Pune and army का रिसर्च एंड रेफरल है। 220 ये वो गिनती है जो 220 पूरे भारत से कैंडिडेट्स होंगे जो इन विभिन्न कॉलेजेस को ज्वाइन करेंगे। एस्पिरेंट्स, मैं बात कर रहा हूं मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज 2025 की। आप सोच रहे हैं 2024 चल रहा है, तो भैया एक साल क्यों? क्योंकि ये जर्नी पूरी की पूरी एक साल लेगी। जी हाँ, मैं इस वीडियो के द्वारा उन एस्पिरेंट से बात करना चाहता हूं जो mns का लक्ष्य बना रही हैं अगले साल, बिकॉज जब अगले साल आपको ज्वाइन करना है तो मेहनत इस साल करनी होगी। मुद्दा यह है कि ये जो तैयारी करनी है ये घर बैठे अपने चार दीवारी के अंदर करनी है या त्रिशूल के इलाहाबाद सेंटर या देहरादून जाके करनी है ऑफलाइन सेंटर्स में। चलिए वीडियो में जानते हैं ऑफलाइन कोचिंग का क्या रूटीन होगा और Online Coaching का क्या रूटीन होगा। मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज की ऑफलाइन कोचिंग हम त्रिशूल के इलाहाबाद ब्रांच एंड देहरादून ब्रांच में कराते हैं। त्रिशूल के इलाहाबाद ब्रांच और देहरादून ब्रांच में दिनचर्या कुछ इस प्रकार से है। सुबह साढ़े पाँच बजे से साढ़े सात बजे तक फिजिकल है, जहां हम बेसिक फिजिकल पे ध्यान देते हैं। रिटायर्ड आर्मी के जवान्स ये फिजिकल कराते हैं। साढ़े सात बजे कैंडिडेट वापस आता है, एक घंटा डेढ़ घंटा रेस्ट करता है, नाश्ता करता है और फिर नौ बजे से उसकी क्लासेस हो जाती हैं दो बजे तक। ये नौ बजे से दो बजे तक नीट बेस्ड क्लासेस हैं, डेढ़ डेढ़ घंटे के क्लासेस हैं जो नीट क्वालिफाइड एजुकेटर्स आपको पढ़ाएंगे। एक बार दो बज गया, लंच ब्रेक होता है, कैंडिडेट्स वापस अपने हॉस्टल जाते हैं, खाना खाते हैं, आधा घंटा सुस्ताते हैं और वापस तीन बजे Trishul Defence Academy के कैंपस में आ जाते हैं। तीन बजे से पाँच बजे तक spoken English and personality development के क्लासेस हैं, जो कुछ स्पोकन इंग्लिश के ट्रेनर्स और कुछ रिटायर्ड आर्मी के ऑफिसर्स आपको बताएंगे। क्योंकि मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज में पर्सनल इंटरव्यू है तो बेसिक आपकी अंग्रेजी पे काम होगा, बेसिक कम्युनिकेशन स्किल्स पे काम होगा, बेसिक बॉडी लैंग्वेज पे काम होगा, आपके ड्रेस कोड पे काम होगा एंड आपको बेसिक एटिकेट सिखाए जाएंगे। एस्पिरेंट्स, जैसे ही पाँच बज गया वैसे ही आप सबको लाइब्रेरी में शिफ्ट कर दिया जाएगा जो विद इन द कैंपस है, और इसमें दो घंटा आपको सेल्फ स्टडी के लिए टाइम मिलेगा, जहां पे हम आपको नीट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराएंगे जो टॉपिक आपका पढ़ा चुके हैं आपको। इसका मतलब सुबह साढ़े पाँच बजे से शुरुआत होगी और शाम सात बजे तक आप Trishul Defence Academy के कैंपस में रहेंगे। एस्पिरेंट्स, अपने आप में ये एक लंबा टाइम है और ये सेम रूटीन पूरे एक साल फॉलो होगा, इसलिए ऑफलाइन कोर्सेज की फीस ऑनलाइन कोर्स की फीस में आपको डिफरेंस नजर आएगा। इसमें हमें ऑफलाइन कोर्स में एक चीज़ का ध्यान देना है कि हमें 360 डिग्री पर्सनालिटी पे काम करना है, हमें कैंडिडेट्स के फिजिकल पे भी ध्यान देना है, हमें उसकी नीट की पढ़ाई पे भी ध्यान देना है, उसकी पर्सनालिटी पे भी ध्यान देना है, उसकी इंग्लिश पे भी ध्यान देना है, ओवरऑल हर एक डोमेन पे ध्यान देना है। और एस्पिरेंट्स, सबसे बड़ी बात यह है कि ऑफलाइन कोर्स में नीट का बैच का जो साइज है वो मात्र 20 बच्चों का है। देहरादून ब्रांच में सुबह फिजिकल के जगह आपको सुबह जिम मिलेगा। जी हाँ, देहरादून ब्रांच की शुरुआत हम जिम से करते हैं। जिम के बाद यहाँ भी 9 बजे से 2 बजे तक आपको क्लासेस मिलेंगे, फिर 3 बजे से 5 बजे तक स्पोकन इंग्लिश और 5 से 7 लाइब्रेरी। रूटीन इलाहाबाद और देहरादून में बिल्कुल सेम है, बस फर्क ये है कि इलाहाबाद में कर्नल पंकज मेहरोत्रा सर बैठे हैं जो खुद सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड के डिप्टी प्रेसिडेंट थे।
उनके नेतृत्व में क्लासेस चलेंगे। एंड देहरादून में कर्नल ए एस रावत, जो खुद नेशनल डिफेंस एकेडमी में फिजिकल इंस्ट्रक्टर थे, जो एजुटेंट थे, उनके गाइडेंस में ये मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज का बैच चलेगा। एस्पिरेंट्स, आपके लिए अगर इलाहाबाद पास है तो आप इलाहाबाद आ सकते हैं, अगर देहरादून पास है तो देहरादून आ सकते हैं। त्रिशूल के इन्हीं दो सेंटर्स में हम मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज की ऑफलाइन क्लासेस चलाएंगे। दाल में जितना घी डालो उतनी दाल स्वादिष्ट होती है, इसलिए ऑफलाइन क्लासेस में जितनी नई चीजें कर सकते हैं हम सब इंट्रोड्यूस करते हैं। एंड बैच साइज हम सिर्फ 20 स्टूडेंट्स का रखते हैं, इसलिए ऑफलाइन की फीस हमारी हायर है, हमारी ज़्यादा है ऑनलाइन के कंपैरिजन। ऑनलाइन घर बैठे चार दीवारी के अंदर बीच में बैठे आप अपने कूलर, पंखे, एसी के नीचे बिल्कुल ऑफलाइन क्लासेस की फील लेंगे Trishul Defence Academy ऐप के द्वारा। जी हाँ, Trishul Defence Academy का ऐप आपको बिल्कुल ऑफलाइन क्लासेस की फील देगा। ये ऐप आप एंड्रॉयड के प्ले स्टोर और एप्पल के आईओएस स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे। ऑफिसर्स कोर्स में जाएंगे, ऑफिसर्स कोर्स में संजीवनी, ये वो कोर्स है जो 2025 मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज को टारगेट कर रहा है। संजीवनी में हम 4 घंटे के नीट के क्लासेस दे रहे हैं। 4 घंटे के नीट के क्लासेस के साथ साथ हम नीट के मॉडल टेस्ट पेपर्स दे रहे हैं, ओवर 100 मॉडल टेस्ट पेपर्स दे रहे हैं। आपको वीकली ऑनलाइन टेस्ट दे रहे हैं, स्टडी मटेरियल दे रहे हैं, बुक्स दे रहे हैं, नोट्स दे रहे हैं। डाउट्स आप 4 प्लेटफॉर्म पे, पीडीएफ के फॉर्म में, इमेज के फॉर्म में, ऑडियो फॉर्म में या इमेज के फॉर्म में हमसे पूछ सकते हैं। जी हाँ, आप सारे तरीके से हमसे डाउट्स पूछ सकते हैं। With in a WhatsApp group आपको एजुकेटर्स के साथ एसोसिएटेड रखेंगे हम, जहां आप और एजुकेटर्स में किसी प्रकार का कोई गैप नहीं होगा। किसी भी मिनट, किसी भी सेकंड आप एजुकेटर को डायरेक्ट फोन मिला के उनसे उनका डाउट, उनके सब्जेक्ट रिलेटेड डाउट पूछ सकते हैं। मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज के संजीवनी बैच में हम स्टेज 2 यानी कि टॉगी पर्सनल इंटरव्यू का भी ध्यान देंगे और वो भी उसमें कवर करेंगे। एस्पिरेंट्स याद रखिएगा, ये आपका निर्णय होना चाहिए कि ऑफलाइन आना है या ऑनलाइन आना है। दोनों के अपने ही एडवांटेजेस, अपने ही डिसएडवांटेजेस हैं, लेकिन एक बात जरूर याद रखना कि बिना संघर्ष के भी श्री राम भगवान राम नहीं बने थे। इसलिए हमेशा संघर्ष से मत डरना, मेहनत करनी है। और आज एक साल की ये जो मेहनत है ना, ये आपका करियर सिक्योर कर देगी। यार एक बार मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज के थ्रू फौज में अफसर बन गए, स्टार्टिंग सैलरी सवा लाख रुपए है, इसके बाद डीए अलग, एचआरए अलग, टोटल 1,75,000 रुपीज। आप फौज के मेहमान हो, आपको अकोमोडेशन फौज दे रही है, राशन दे रही है, कैंटीन फैसिलिटी दे रही है, खुद मेडिकल के फील्ड में आप होगे, सारी मेडिकल जो आपकी इंश्योरेंसेज हैं वो इसमें कवर्ड हैं, मेडिकल ट्रीटमेंट्स कवर्ड हैं। साथ में आप किसी भी फील्ड एरिया में नहीं हो, आपकी जॉब बहुत सिक्योर्ड है, आप कोई बॉर्डर पे बंदूक लेके नहीं बैठे हुए हो, आप फील्ड हॉस्पिटल्स में नहीं हो, आप बेस हॉस्पिटल्स में हो, मिलिट्री हॉस्पिटल्स में हो, किसी भी बॉर्डर रिलेटेड एरियाज के अस्पतालों में नहीं हो। आपके अंदर love, affection, intelligence and emotional quotient अगर है, अगर आपको लगता है कि आप इस प्रोफाइल के लिए ठीक हो, तो मुझे लगता है कि मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज से अच्छा करियर कोई भी नहीं। Trishul Defence Academy military nursing services के लिए एक जाना माना नाम है। हर बैच में त्रिशूल ने mns में सिलेक्शंस दिए हैं, जैसे कि 2023 आयुषी मिश्रा, ये दो कैंडिडेट्स Trishul Defence Academy के ऑफलाइन कोचिंग के प्रोडक्ट्स थे जिन्होंने मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज क्रैक करके armed forces medical college Pune एवं कमांड हॉस्पिटल लखनऊ ज्वाइन किया था। एस्पिरेंट्स, हर बैच में आपको त्रिशूलियन मिलेगा, जैसे त्रिशूलियन नेशनल डिफेंस एकेडमी के हर एक बैच में, जैसे त्रिशूलियन AFCAT के हर एक बैच में, वैसे ही त्रिशूलियन mns के भी हर एक बैच में है। 20 साल से हमने लेगेसी बना रखी है ऑफिसर्स को प्रोड्यूस करने की। हम ऑफिसर्स की कोई मिलिट्री ट्रेनिंग नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम उनको इंटेलेक्चुअली, उनको नॉलेज वाइज, उनको कम्युनिकेशन वाइज, उनको पर्सनालिटी वाइज इतना तैयार कर रहे हैं कि उनके national defence academy, military nursing services, Indian air force academy, Indian army की Indian military academy, officers training academy एवं नेवल अकेडमी वो इजीली क्रैक करने हैं। क्योंकि 360 डिग्री पर्सनालिटी पे काम हो रहा है, इसलिए जनरली कैंडिडेट्स ऑफलाइन कोर्सेज को प्रेफर करते हैं। पर जैसे आप ये हाथ देख रहे हो, पांचों उंगलियां एक जैसी नहीं है, हर बंदे की आर्थिक स्थिति भी अलग है। इसलिए Trishul Defence Academy offline centres पे भी, ऑफलाइन क्लासेस के लिए भी एक एडमिशन टेस्ट ऑफर करता है। एडमिशन टेस्ट के तहत हम एडमिशन्स लेते हैं और एडमिशन्स अगर आप अच्छे टेस्ट में परफॉर्म करते हो तो हम आपको स्कॉलरशिप्स भी देते हैं, क्योंकि त्रिशूल को भी होनहार स्टूडेंट्स की ज़रूरत है। एस्पिरेंट्स, घर बैठे अगर आप ऑनलाइन क्लासेस करते हैं तो ऑनलाइन कोर्सेज में किसी प्रकार के कोई भी डिस्काउंट्स नहीं है। ऑनलाइन संजीवनी कोर्स की फीस बीस हज़ार रुपये है, जिसमें हम आपको एक साल mns 2025 के लिए तैयारी करा रहे हैं। साथ में टॉगी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है, personal interview and psychological assessment test with complete online test series, PDF, study material, notes and over 100 papers of NEETs हम दे रहे हैं नीट एग्जामिनेशन के। ऑफलाइन कोर्सेज के अलग-अलग फीसें हैं, वो आप हमारे सेंटर पे पहुंच के फोन करके पता कर सकते हैं। याद रखिएगा, Trishul Defence Academy is a dedicated organisation founded in late founded by late wing commander Anoop Mehrotra ji in late in 2003। जी हाँ, 2003 में Trishul Defence Academy बनी थी। तो अगर आप भी मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आज ही आए और ऑफलाइन एवं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जुड़ें और नेक्स्ट महक शर्मा और आयुषी आप ही होंगे। इजाज़त दीजिए, इंक्वायरी के लिए इस नंबर पे कॉल करिएगा।
अब डिफेंस एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul Defence Academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।